एक गाइस कैसे हैं आप सब लोग तो रिसेंटली आप जैसे स्क्रीन पर देख सकते हैं कि गोवर्मेंट आफ जम्मू कश्मीन ने एक और नोटिस जारी की है जैसे कि आपको थमनेल में पता चल गया होगा कि अब आपके जो पी आर्सी सेटिफिकेट्स थे उसकी कोई वैल्य है नहीं रही उसे उन्होंनेर क्लिट कर दिया गया उसकी कोई बैल्यू नहीं है उसकी जगाव अब उन्होंने डापको दीए है आपको जहां भी एसडिक की यूज्वysz औप थी उसका कोई usage नहीं रहा उसकी value निल हो गी है तो नीचे में आपको पढ़ा देता हूँ आज ही JK government ने यह notice जारी किया है आप देख सकते हो date इदर की 25 की जो आज है तो subject आप पर सकते हो domicile status as an eligibility condition for admission to education institute in J&K मतलब अब आपको domicile status चाहिए अगर आप किसी जम्मू एंड कश्मीर के education institute में admission चाते हो as an eligibility condition अब उन्होंने जैसे हम deep में नहीं जाएंगे इसका मैं last prayer पराज़ता हूँ that the requirement of a permanent resident certificate मतलब जिसे आप PRC की नाम से जानते थे wherever prescribed for admission shall be replaced मतलब PRC को उन्हों replace कर दिया है with whom domicile certificate की तगा तो इससे आप सभी के जो डाउट से की जिनका state subject बना होने भी बनाना पड़ेगा मैं बता देता हूं यह जो domicile certificate है यह सभी को बनाना पड़ेगा ठीक है यह एक तरह का आप कह सकते हो आपके state subject को इसने replace कर दिया है all administrative secretaries are advise immediately effect changes in status and rules wherever there exists prescribed requirement of PRC जहां जहां यह PRC use किया जाता था for admission education institute उद्धर उसके replace करके आपको domicile certificate as a document show करना पड़ेगा इनका आज का notice यही था तो मैं end में यही बोलना चाहता हूं कि अब आपके PRC कोई value नहीं रही और एक तीस एक को मैं बता देता हूं जो government ने एक अच्छा step भी लिए जो पिछली पिछला notice उन्होंने निकाला domicile certificate का उन्होंने उसमें वह हैं कि अगर आपका जो आपने जब domicile certificate के लिए आपने apply किया तो within 15 डेस आपका approval या disapprove कर देना चाहिए पाइदर तसीलदार अगर उन्होंने नहीं किया उन्हें फिफ्टी थाउजंड की penalty है यह अच्छा मूव है बाइदर government और जीन के तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि इसमें आपको नराज होने कोई बात नहीं है आपको पहले जैसे लॉक्डाउन खुलता है आपको अपना certificate बनाना पड़ेगा फिर आपको जॉब्स के लिए अप्लाय करना पड़ेगा ठीक है और आपको अगर आगर फदर्स एड्मीशन चाहिए बाकी दूसरे इंस्टिट्यूट्स में एजुकेशन इंस्टिट्स में जैसे इन्होंने ब जैसे कि आप यहां देख सकते हैं आपके असलेबर्स की जो डिस्टिबिशन की गई है जेके सिस्ट पे अकाउंट एसिस्टेंट की यह वो है तो इसमें से मैं आपको बता दूँ आपका अकाउंट एंसी हमने अबाउट 30 वीडियोस इस पे हमने अपलोड कर दी हैं और इकली डाउट क्लेरिंग क्लासिस जो जो आपके डाउट होते हैं उसमें क्लियर करते हैं और साथ में एक लेक्षर हम दिवाइस करते हैं आपका इक बता दूँ एकनॉमिक्स भी खतम हो गया इसके भी हम बड़ी जल्द रिवीजन स्टार्ट कर देंगे क्योंकि अभी आप आपको प्रॉपर mcq भी प्रॉवाइड कर रहा हूं तो उसके बाद हम अब साइन स्टार्ट करने की भी सोच रहे हैं बड़ी जल्द इसकी भी वीडियो आपके पास आ जाएंगी और जनल नॉलेज भी आपको कोशिश करेंगे कि आइस्ता आपके आपको वीडियो इसमें भी प्रॉवाइड की जाए जो इसमें में टॉपिक होंगे ठीक है तो जिन्होंने अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं हो सब्सक्राइब करने ताकि उनको यह वीडियो टाइम मिलती रहे क्योंकि अभी मैं बता दूँ आपके यह होने के लिए बड़ा टाइम बचा है तो मैं यह चीज आपको ग्रेंटी देता हूं कि हमारी एक्जाम तक 3-4 टाइम इसकी रिवीजन हो चुकी होगी 3-4 टाइम और साथ में हमारा क्विस कॉम्पेडिशन टेलिग्राम पे वीकली होई रहे जो तो हमाई सार पहले के जूड़े होने पता है आपको नीचे वीडियो